बिहार के इन जिलों में कल यानी 14 अक्टूबर को बारिश होने की उम्मीद जताई जा रही है। मौसम विभाग ने समस्तीपुर और वैशाली ज़िले में कुछ जगहों पर बारिश होने के साथ मेघ गर्जन और वज्रपात की आशंका जताई है। इसको लेकर मौसम विभाग ने दोनों जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा आईएमडी ने इन जिलों में सभी लोगों से सावधान रहने की अपील भी की है। मौसम विभाग का कहना है कि अगले सप्ताह पछुआ हवा का प्रवेश पूरे तरीके से हो जाएगी, जिसके कारण ठंड का अनुभव होने लगेगा। इस दौरान रात के तापमान में और गिरावट देखने को मिलेगी। अगले सप्ताह से बिहार के कई हिस्सों में ऊनी कपड़ों की ज़रूरत महसूस होने लगेगी। मौसम विभाग के अनुसार बिहार में अभी किसी भी तरह की मौसमी गतिविधियाँ नहीं है, जिसके कारण मौसम शुष्क बना रहेगा, लेकिन कई जिलों में बादल छाए रहेंगे। हालाँकि बारिश का कोई पूर्वानुमान नहीं है और बिहार के सभी जिलों में मौसम शुष्क बने रहने की आसार है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमानों में बताया है कि दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी दरभंगा और उसके आसपास के रास्ते हुई है। ऐसे में अगले दो दिनों के दौरान यहाँ भी बारिश देखने को मिल सकती है। पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय और जहानाबाद में मौसम शुष्क रहने की संभावना है। इसके अलावा बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद और अरवल में भी मौसम का हाल कुछ ऐसा ही होगा। मौसम विभाग के अनुसार अगले तीन दिनों तक बिहार के मौसम में कोई खास परिवर्तन देखने को नहीं मिल सकता है। दरअसल बिहार के निचले इलाकों से पश्चिमी हवा अब ऊपर की ओर बढ़ रही है, जिसके कारण धीरे धीरे तापमान में कमी आने की संभावना है। मौसम विभाग ने बताया कि दीपावली और छठ महापर्व के आसपास अच्छी ठंड की शुरुआत हो सकती है।